अच्छा जी, LangChain के बारे में आपने काफ़ी कुछ अब सीख लिया है, सारी बात है। छह मेन मॉड्यूल्स हैं इसके, application कहाँ कहाँ पे यूज़ होती है और किस तरीके से इसे यूटिलाइज किया जाता है। अब चलते हैं इसके मेन डॉक्यूमेंटेशन पेज के ऊपर। स्क्रीन आपके सामने आपको नज़र आ रही होगी। यहाँ पे अगर आप गौर करें तो LangChain के ये वाला आपकी डॉक्स हैं। अगर आप python dot langchain dot com slash docs पे जाएंगे तो वहाँ पे जाने के बाद आपके पास इस तरीके से ये पूरा डॉक्यूमेंट ओपन हो जाएगा। इंट्रोडक्शन में वही चीज़ें हैं जो मैंने अभी आपको बताई, और मेरी आदत होती है ज़्यादातर स्लाइड्स जो हैं वो डॉक्यूमेंटेशन से मैं बनाता हूँ ताकि to the point perfect knowledge हो, ये ना हो कि इधर उधर के यूट्यूबर्स को सुन के हम फिर उसकी बात करें। सो, अगर आप इसको गौर से पढ़ेंगे तो जितनी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं आपको वो सारी चीज़ें यहाँ पे मिल जाएंगी। And then if you go to the installation you can install LangChain like this, और एल एल एम्स इसके इस तरीके से कर सकते हैं। ऑल को करना है तो आप इस तरीके से इंस्टॉल कर सकते हैं। And then it depends on you कि आपने किस तरीके से इसे यूटिलाइज करना है based on your computer system. And after that quick start के अंदर जाके आप इस तरीके से एनवायरमेंटल सेट, एनवायरमेंटल सेटअप के अंदर एक पूरे का पूरा LangChain के अंदर ओपन एआई की ऐप को यूज करके प्रेडिक्ट कर सकते हैं यूजिंग this thing, ठीक है। तो इस तरीके से आप पूरी की पूरी प्रेडिक्शन भी कर सकते हैं। बट फॉर नाउ आपको जो मेन चीज मैंने दिखानी है, यूज केसेस में अगर आप जाएं, यहाँ पे यूज केसेस हैं लेफ्ट साइड पे, इसमें जाने के बाद ये इसकी एग्जाम्पल पड़ी हुई हैं, agent simulators, agent interact with APIs, autonomous agents, chat bots, code understanding, extraction, multi model, question answer, chat over documentation, summarization and analyzing structured data. तो ये सारी की सारी डॉक्यूमेंटेशन यहाँ पे पड़ी हुई है। If you click on something like this तो आपके पास चैट जीपीटी का क्लोन कैसे बनाना है वो सारे का सारा कोड यहाँ पे पड़ा हुआ है। You don't need to worry about anything, everything is there, और कोडिंग के साथ आपको मिल जाएगी सारी चीजें, ठीक है। जो मेन चीज है आपको किस चीज का ख्याल रखना है, आपको बेसिकली एपीआईज का ख्याल रखना है और मॉडल्स जो आपने यूज करने हैं वो किस तरीके से यूज करने हैं, you need to clarify that. By the way APIs की बात चली है, एपीआई से पहले uh, बल्कि एपीआई पहले हम बात कर लेते हैं। चैट जीपीटी की एपीआई आप कैसे ले सकते हैं, आप platform dot open A I dot com, sorry open A I की एपीआई, तो अकाउंट्स में ये वाला लिंक आप लिखेंगे, अगर आपके पास आईडी है तो यहाँ से न्यू uh, एक सीक्रेट की आप जनरेट करते हैं विच इज एपीआई। ये इंटीग्रेशन के लिए जरूरी है। अगर आप पेड कस्टमर हैं ओपन एआई के, so it will go little bit longer. अगर आप अनपेड कस्टमर हैं तो कुछ देर के लिए तो चलेगी ये API. And then Hugging Face के लिए अगर आप जाएं तो हगिंग फेस के लिए आपको एक अकाउंट बनाना पड़ेगा हगिंग फेस का, और हगिंग फेस के मॉडल्स को यूज करने के लिए आप फिर रेपो को यूज करते हैं। I will show you that. तो आपको ये यहाँ से hugging face dot co settings और उसके अंदर टोकन्स, ये वाला एड्रेस पे आप जाएंगे तो आपको की मिल जाएगी। यहाँ से न्यू टोकन जो है आप बना सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद राइट पे क्लिक करेंगे, जनरेट टोकन कर लें, यहाँ पे नाम लिखने के बाद तो आपके पास टोकन आ जाएगा। मेरे पास ये टोकन है and I will copy this and then I will utilize this. So ये दो चीजें जो हैं।
अगर हमारे पास एपीआई पड़ी हुई है, it should work. Otherwise अगर एपीआई आपने डाउनलोड की है और उसे एक ही घंटे में काफ़ी दफ़ा यूज़ कर लिया है तो it will snuck you out कुछ देर के लिए, so you need to wait until it works next time. या आप नया अकाउंट बना लें चैट जीपीटी का और वहाँ से यूटिलाइज कर लें। सो, ये नहीं है कि एपीआई आपने इंटीग्रेट की है और इसको बस यूटिलाइज करी जा रहे हैं दबा के, ऐसा नहीं होता। It will take time और वो दोबारा से आप उसको यूज़ कर सकेंगे, क्योंकि ये पर्सनल लेवल की होती है। अगर आप ऑर्गेनाइजेशन लेवल की लेते हैं then you need to pay more और फिर आपको वो ज़्यादा देर के लिए यूटिलाइज करने की परमिशन देते हैं। ठीक है जी। फिर हमारे पास ये जो simplest way to access computer for AI, ये प्राइसिंग है इसकी हब, जो हगिंग फेस की। अगर आप ज़्यादा पैसे देते हैं तो भाई वो आपको ज़्यादा देर के लिए इसकी एपीआई यूज़ करने के लिए देते हैं। सेम यहाँ पे एपीआई कीज अगर आप पर्सनल के लिए बनाते हैं तो इट्स फाइन, अदरवाइज अगर आप बिलिंग और बाकी चीज़ें इसमें ऐड कर देंगे you can use this API for longer time. So it's up to you, और आप इसकी थ्योरी सारी देख सकते हैं वहाँ पे। अच्छा जी, ये तो LangChain की बात होगी। अब हम चलते हैं जनाब कोड के ऊपर। यहाँ पे LangChain के अंदर अगर मैं आपको लेके जाऊं, ये आपके सामने LangChain के कुछ चीजें हैं जो ये नोटबुक है, ये पूरी की पूरी मैं आपको सेंड कर दूंगा। बहरहाल तीन चार कोड हैं जो आपको सीखना जरूरी है। सबसे पहले तो आपने कर्नल सेलेक्ट करना है। Python एनवायरनमेंट में जाने के बाद मैंने कर्नल साहब सेलेक्ट कर लिए और मैंने LangChain इसी के अंदर इंस्टॉल करनी है and I will run this. तो LangChain मेरे पास ऑलरेडी पड़ा हुआ है तो यहाँ पे ये इंस्टॉल हो जाएगा। अगर मैं इसको क्वाइटली इंस्टॉल करना चाहता हूँ, I can also write minus Q, तो वो ये क्वाइटली इंस्टॉल हो जाएगा। बट LangChain मैंने इंस्टॉल करना है एक स्पेसिफिक एनवायरनमेंट के अंदर या अपने पीसी के अंदर। ठीक है, पिप इंस्टॉल LangChain, ये इंस्टॉल हो गया। देन मैंने अब क्या करना है, ओपन एआई की एपीआई यूज करनी है LangChain मॉडल को यूज करते हुए। So I will run this. ये मैंने रन किया, ये मेरे पास ओपन एआई की लाइब्रेरी, ये सेकंड लाइब्रेरी है which I need to install to use LLMs. मैंने इसे इंस्टॉल कर लिया। ठीक है, अब दो libraries मेरे पास इंस्टॉल हो गई हैं, पहली LangChain की, दूसरी ओपन एआई की। Why we are going to use these two libraries? Because हमने GPT algorithm from chat OpenAI वो यूज करना है यूजिंग एपीआई, और फिर हम हगिंग फेस को भी यूज कर सकते हैं लेटर ऑन। अच्छा, सबसे पहले आपने यहाँ पे अपनी की देनी है, something like this. Import OS करने के बाद अपनी एपीआई की देनी है। मैंने यहाँ पे अपनी एपीआई की दे दी है, जो मैं बाद में रिमूव भी करने वाला हूँ। तो अगर आप यहाँ पे स्क्रीन रोक के ये मेरे वाली एपीआई की यूज करने की कोशिश करेंगे, it won't work, believe me. तो एम ही अपना भी टाइम ना जाया करना, मेरा भी ना करना। So this is how it works. मैं इसको रन करता हूँ, ये मेरे पास ओपन एआई की की आ गई है। अब हमने क्या करना है, ये इतना सा कोड लिखना है। चैट जीपीटी मेरे को इसके पीसी के अंदर आ गई है। हाउ? हम यहाँ पे from LangChain dot L L Ms, यानी कि large language model from LangChain, एल एल एम्स को इंपोर्ट करता हूँ और ओपन ए आई उसके अंदर से, यानी कि कौन सा एल्गोरिथम हमने ओपन ए आई का बेसिकली लार्ज लैंग्वेज मॉडल जो है उसे लेके आना है, ठीक है। ठीक है, समझ आ रही होगी आपको। अब यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ क्योंकि अक्सर औकात लोग मोबाइल पे भी लगे होते हैं, सो उनको नजर नहीं आएगा शायद। सो ओपन ए आई हमने कर लिया। अब हमने एल एल एम के अंदर क्या रखना है, ओपन ए आई और उसका टेम्परेचर सेट कर देना है। बाय द वे ये मैंने पिछली क्लास में बताया था टेम्परेचर क्या होता है, अगर आपको नहीं याद तो दोबारा से इसे देख लीजिएगा, टेम्परेचर किस चीज का नाम है और क्यों ये यूटिलाइज किया जाता है। By the way it's a small question, अगर आप कमेंट सेक्शन में भी लिख देंगे इसका answer that would be great, otherwise it's up to you. तो जब आप ओपन ए आई का लार्ज लैंग्वेज मॉडल यूज करते हैं ना, तो ये वाला मॉडल आपके पास आता है using LangChain which is text DaVinci dash zero zero three, यानी कि टेक्स्ट का मॉडल दा विंची का, which is a kind of algorithm from OpenAI which you can use using APIs and LangChain model. आप इसको यहाँ पे यूज कर सकते हैं। फिर यहाँ पे मैं टेक्स्ट लिखता हूँ, मैंने यहाँ पे खुद से लिख के रखा हुआ है what would be the nice, what would be a nice name for YouTube channel about Python for beginners in Urdu और hindi, ठीक है। सो मैंने ये पूछा, अगर मैं इसमें से, अम, hindi को अभी के लिए निकालता हूँ, यू विल सी प्रिंट, मैंने क्या प्रिंट किया, एल एल एम ऑन टेक्स्ट, ठीक है। मतलब एल एल एम का मैंने ऑब्जेक्ट बनाया, दूसरा टेक्स्ट का बनाया। अब जो मैं एल एल एम को रन करूंगा उसको प्रिंट करूंगा। लेट्स रन दिस और होपफुली ये काम करेगा क्योंकि अक्सर औकात ये काम नहीं करता। पाई उर्दू बिगिनर्स, इसने बड़े लेवल के भी मुझे नाम दिए थे पहले। ये देखिएगा, दूसरा मैं चला के देखता हूँ, Python सीखना सीखो, ये मैं नहीं दे रहा, ये चैट जीपीटी की तरह कन्वर्सेशन मॉड्यूल मुझे काम बता रहा है। Python सीखो इन urdu hindi, सीखो, जाहिर बात है उसको नहीं पता। पाई उस्ताद, क्या नाम है पाई उस्ताद, अच्छा नाम आया ना, पाई उस्ताद, मतलब जबरदस्त नाम है, nice idea by the way. बना सकता है आप में से किसी ने बनाना है, वरना मैंने तीन चार दिन के अंदर लॉन्च कर देना। जस्ट किडिंग, इस चैनल का नाम सोचना जरूरी नहीं है, चैनल पे डटे रहना जरूरी है। Python प्यारे, <laughs> गुड वन, Python प्यारे। अब आपने देखा होगा मैं थोड़ा सब्र कर करके फिर इसको यूज कर रहा हूँ। What if I press this like in five second, तीन से पांच दफा, उसने कहना रुको जरा सब्र करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, तो उसने हमें रोकना है कि भाई धक्का मुक्की ना करो, स्लो स्लो चलो।
देखिएगा, हाँ जी, retrying LangChain dot L L Ms open A I dot completion with retry. उन्होंने क्यों बोला? उसने कहा कि आपके पास जो एपीआई है ना वो आपको इतनी ज्यादा चीजें यूटिलाइज करने के लिए नहीं है। आप क्या करें, इस लिंक पे जाएं और अपनी बिलिंग इंफॉर्मेशन ऐड करें। ये जिन लोगों का एपीआई नहीं चल रही उनका एक तो ये मसला होता है, पेमेंट नहीं हमने ऐड की होती। भाई एआई है, इट कम्स विद मनी, आप पैसे लगाओ जितना मर्जी यूज करो। सो, थोड़ा सब्र करो, थोड़े थोड़े सेकंड बाद या रन करो, इट्स फाइन। आप उनको वायलेट ना करो क्योंकि टर्म्स एंड कंडीशंस हैं उनकी, उनको प्रोसीड करो। So this is how it works, ठीक है। सिंपल, वेरी सिंपल। ये तीन लाइनों चार लाइनों के अंदर, बल्कि उनको मैं चार ही कर देता हूँ ऐसे करके, आप पूरे के पूरे चीज को यूज कर सकते हैं। अगर मैं इसके अंदर ये एपीआई की भी लगाऊं कॉपी करने के बाद इसके अंदर ही यहीं पे, तो आप चेक करें कि ये छह लाइनों के अंदर मेरा प्रॉम्प्ट रेडी है, और सॉरी, अ, मेरा LangChain मॉडल मैं यूज कर सकता हूँ। तो क्या मुश्किल है यार LangChain को यूज करना फॉर एल एल एम्स। ये तो अभी हमने सिंपली यूज किया है, किसको जनाब हमने यूज किया ओपन एआई के GPT algorithm kind of thing को, यानी कि text da Vinci dash zero zero three को। What if we want to use Hugging Face Hub, जो मैंने आपको पहले भी बताया कि अगर आपके पास इसकी एपीआई नहीं है तो आप हगिंग फेस की यूज कर सकते हैं, which is kind of slow. ये बहुत स्लो है और जाहिर बात है अगर आप पेड कस्टमर है तो ये हैवी होगी। और हगिंग फेस दिन टाइम स्लो होता है, सुबह, रात के टाइम भी स्लो होता है, सुबह सुबह फर्स्ट टाइम अच्छा चल रहा होता है। वही एनालॉजी है, यूएस के अंदर सारे सो रहे होते हैं इस वजह से, because it's a big community in, in AI जो इस पे काम कर रहे हैं। So you can utilize these servers at that time. By the way, इसके लिए आपको यहाँ पे हगिंग फेस की की डालनी पड़ेगी जो मैंने यहाँ पे डाली है, ठीक है, ओ एस डॉट इन्वायरन। अब हमें ये वाला टोकन डालना पड़ेगा और ये मैंने नहीं लिखा अपनी मर्जी से, ऐसे स्ट्रिंग बना के लिख दिया, ये एल एल एम मॉडल्स कहते हैं कि ऐसे लिखो आप। ओपन एआई बड़े, अ, हरूफ के अंदर, कैपिटल लेटर्स के अंदर, फिर एपीआई, फिर की। So you can utilize this Hugging Face. अब हगिंग फेस को कैसे यूज करना है हमने, हमने इसकी की लगाई, की लगाने के बाद LangChain import Hugging Face किया और फिर हमने मॉडल की रेपो देनी है। ये जो रेपो होती है ना, जैसे गिटहब की रेपोजिटरी होती है, ये उसका लास्ट वाला लिंक होता है। जितने मॉडल्स आपके एल एल एम्स की बेस पे हैं हगिंग फेस के ऊपर, you can utilize any of those. बस सारी बात है, पैसे लगाने पड़ेंगे आपको एपीआई के लिए अगर सारे के सारे यूज करने हैं, बट देयर आर सम जो बहुत स्लो और स्टडी काम तो करते हैं लेकिन उसके अंदर आपको रिजल्ट थोड़ा सा जल्दी मिल जाता है। ट्रांसलेशन के भी हैं और डिफरेंट अदर्स भी हैं, आप उनको ट्रेंड मॉडल को इस तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूं कि कहाँ पे ये मॉडल्स आपको मिलते हैं और किस तरीके से उनकी रेपो जो है आप वो यूटिलाइज कर सकते हैं। Just give me one second.
मैं लिंक ये वाला यहाँ से कॉपी कर लूँ और यहाँ पे ये लिंक पेस्ट करके और ये आपके साथ अभी स्क्रीन शेयर करते हैं। होपफुली सही वाली होगी शेयर, इतनी खुली होती हैं स्क्रीन, हम इधर उधर भी ना हो जाए। खैर, this is one of the models जिसका नाम है flan dash T five XL, जो गूगल का मॉडल है। गूगल ने इसे ट्रेन किया है और जाहिर बात है ये एक ट्रांसफार्मर है। ट्रांसफार्मर का अगर आपको नहीं पता तो जो NLP के अंदर आप यूटिलाइज करते हैं उसको ट्रांसफार्मर्स बोला जाता है। और बेसिकली आप क्या करते हैं, एक चीज़ को इनकोड करके दूसरे में करते हैं। याद है यार आपको इनकोडर डिकोडर पढ़ाया था जब हम किसी चीज़ को ट्रांसलेट करते हैं NLP के अंदर, तो वो दुनिया दौर गया कि आप खुद से सारे के सारे मॉडल ट्रेन करें, बड़े से बड़ा टेक्स्ट, टेक्स्ट लेके आए, but you can do as well deep learning के थ्रू जो आपको बताया गया था, एक थ्योरी समझाई गई थी एल एस टी एम के अंदर, याद हो आपको। तो वो लार्ज लैंग्वेज मॉडल यहाँ पे फ्लैन टी फाइव एक्सएल पड़ा हुआ है, टेक्स्ट टू टेक्स्ट जनरेशन है, पाईटॉर्च इसके अंदर यूज होती है, टेंसरफ्लो भी यूज होता है और बाकी चीजें भी। You can utilize this one by just copying this repo. ये है वो रेपो जिसकी मैं बात कर रहा था, इसको कॉपी करें, ठीक है, और इसको कॉपी करने के बाद आप डायरेक्टली जाएं जनाब अपनी LangChain वाली I P Y N B के अंदर, यहाँ पे इसको पेस्ट करें और उसके पैरामीटर ऐड करने के बाद इसको आप रन कर सकते हैं। बाय the way मैं इस वक्त एप्पल मैकबुक यूज कर रहा हूँ तो इस वजह से इसके अंदर पाईटॉर्च कुछ मसला कर रही है, इस वजह से मैं इसे रन नहीं करूंगा, but it's very simple like that. You can use this Hugging Face API to run this model, ठीक है जी। अच्छा जी, अब ये तो हो गया जनाब आपका यूटिलाइजेशन के किस तरीके से आप लैंग्वेज LangChain मॉडल्स को यूज कर सकते हैं। And what if we need to make an app using the same thing? मैं यहाँ पे LangChainApp आपको एक दिखाता हूँ स्ट्रीमलिट के अंदर यूटिलाइज करके बाद चौदह लाइनों के अंदर, फोर्टीन लाइंस के अंदर आप पूरी की पूरी ऐप बना सकते हैं और आपको खुद वाली एपीआई भी नहीं देनी पड़नी। इसके ऊपर बात करते हैं। ये वाला आप स्ट्रीमलिट के अंदर पूरा डैशबोर्ड या ऐप बनाएंगे which is kind of complete project. ये फोर्टीन लाइंस आपके लिए हैं, लोगों के लिए ये एक ऐप है। तो ऐप चौदह लाइनों की हो, दो सौ लाइनों की हो, ऐप ऐप होती है, सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर होता है। So you don't need to consider कि छोटा प्रोजेक्ट है वो बड़ा प्रोजेक्ट है, nothing works like that. Technology आ गया, so you need to consider this as a project. By the way, import Streamlit as S T from LangChain L L Ms dot import OpenAI, जो हमने वहां पे काम किया था, टाइटल लिख दिया हमने। टाइटल लिखने के बाद यहाँ पे एक हमने साइड बार लगा दी, S T dot side bar dot text input. Streamlit के बारे में मैं डिटेल में बात नहीं करूंगा because we already know these things. यहाँ पे मैंने एक फंक्शन लिखा जिसके अंदर हम क्या करते हैं, जनरेट रिस्पॉन्स का फंक्शन हमने लगाया और with S T M, S T dot form हमने माई फॉर्म बनाया और यहाँ पे हमने टेक्स्ट लिखा जो भी हमारा प्रॉम्प्ट होगा, फिर उसको सबमिट करवाया हमने सबमिटेड बटन के through, and then we have this API key जिसकी बेस पे हमें रिस्पॉन्स मिल जाता है। ऐसे आपको समझ नहीं आनी, इस वजह से मैं इसको रन करके आपको दिखाता हूँ। It's, it's very simple and you will see कि यार इतनी छोटी सी ऐप किस तरीके से काम करती है। लेट मी सी, यहाँ पे हम हैं जी, फॉर एग्जांपल अगर मैं माम्बा एक्टिवेट स्ट्रीमलिट करूँ फॉर नाउ, अब हम मैं LangChain में L S C D Streamlit run, मेरे पास जो है जनाब ऐप पड़ी है, ऐप्स के अंदर LangChain app, apps dash, oh sorry, apps slash lang underscore chain underscore app. मैंने जानबूझ के बड़ा नाम लिखा हुआ है, उसकी रीजन ये है कि I need to make this as kind of indexed file. लो जनाब, ये आपके सामने ये वाली ऐप आ जाएगी इस तरीके से ओपन होके, ठीक है। You know this कि ये छोटी सी ऐप है, आप यहाँ पे uh, कुछ भी प्रॉम्प्ट लिखें, सबमिट करें तो उसका आंसर आ जाएगा। मैंने सबमिट किया, मुझे उसने आंसर नहीं दिया। रीजन बिहाइंड दिस, मैं नहीं चाहता मेरी एपीआई की यहाँ पे यूज हो, सो मैंने यूजर को बोल दिया कि भाई अपनी एपीआई की खुद लेके आओ। तो यहाँ पे यूजर की एपीआई की लगेगी, which I am going to add now. Copy करके यहाँ पे मैं पेस्ट करता हूँ और मैंने साथ में लिखा हुआ है ओपन एआई की एपीआई की हो। एंटर करते हैं। अब मेरे पास एपीआई आ गई है। जैसे एपीआई आई यहाँ से वार्निंग रिमूव हो गई है, जो लास्ट में कोड था वो वार्निंग का था। And now we can write anything, submit करेंगे और ये जीपीटी एल्गोरिथम आपके अपने पीसी में चल रहा है। You, you are making a kind of clone I would say for this ChatGPT on a small level. मैं बहुत बड़े वाला क्लोन नहीं कह रहा, छोटे वाला क्लोन है। और यहाँ पे uh, मैं ऐड करता हूँ for example make a tweet about LangChain using emojis. Let's see क्या करता है। हाँ जी, क्या हाल है? उसको पता ही नहीं है LangChain क्या है। जीपीटी के जितने एल्गोरिथम है ओपन एआई के, उनको नहीं पता बिकॉज इट केम आफ्टरवर्ड्स। मैं यहाँ पे लिखता हूँ अबाउट टेंसर फ्लो, ठीक है, तो एक छोटा सा ट्वीट हमारे पास आ गया। I mean this is just the beginning, आप इसको लंबा भी कर सकते हैं और अपने तरीके से इसको यूज भी कर सकते हैं। So this is how LangChain works. बड़ी सिंपल सी मैंने आपको एग्जांपल दी है। आप अगर ये चाहें तो डिप्लॉय करना चाहें इस ऐप को तो डिप्लॉय पे क्लिक करेंगे। मैं अभी नहीं करने वाला because we are going live. इसके थ्रू आप गिटहब पे जाते हैं और वहाँ से ऐप जो है आपकी डिप्लॉय हो जाती है ऑन स्ट्रीमलिट। तो इस तरीके से आप अपना LangChain के जितने भी एल्गोरिथम है उनको यूटिलाइज करते हुए, उनकी पावर को यूटिलाइज करते हुए आप ऐप्स के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। This was a small project जो हमने LangChain के ऊपर किया और यूजिंग LangChain एल एल एम्स, यानी कि हमने ओपन ए आई का एल एल एम यूज किया और उसके अंदर हमने ये काम किया। हगिंग फेस को भी आप यूज कर सकते हैं, देयर आर एंडलेस अपॉर्चुनिटीज। और इसको आप, अ, बिल्कुल डिफरेंट रिसोर्सेज के अंदर भी कन्वर्ट कर सकते हैं यूजिंग टिंकर। आपको टिंकर चलानी आनी, आनी आती है चाहिए, otherwise it would be a hassle for you. So Streamlit सिर्फ एक मेन uh, लाइब्रेरी है जो आज के दौर में डैशबोर्ड्स के लिए और ऐप्स के लिए यूज़ की जाती है। तो दुनिया के साथ चलना चाहिए। जब भी Python और data science का नाम आता है स्ट्रीमलिट टॉप पे होती है। सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का नाम आए तो टिंकर टॉप पे होती है। डिप्लॉयमेंट का नाम आए तो हिरोकू या स्ट्रीमलिट, दोनों के जो क्लाउड्स हैं वो टॉप पे होते हैं। So it's up to you whatever you want to use. दुनिया आपको गलत नहीं कहेगी, लेकिन ट्रेंड के साथ चलना सीखें ताकि लोग जो हैं वो, अ, इन चीज़ों को समझें। तो इसके साथ आप प्रैक्टिस कीजिएगा। मैं आपको कोड दिखा देता हूँ, अगर किसी ने स्क्रीनशॉट लेना they can take the screenshot. और ये कोड है आपके सामने, अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें you can take the screenshot, तो ऐप आपके सामने बनी बनाई आ जाएगी। So it's like 14 lines of code के अंदर पूरी की पूरी आप ऐप बना रहे हैं यूजिंग Python. ठीक है जी, ओके। तो यहाँ पे मैं स्क्रीन स्टॉप करता हूँ और।